हेलो फ्रेंट्स वालकम वेक टो माई चैनल तो यहां बई अपना भूनो और चार्ली हर्दम दियान रखे आपको अपने डोक को ना वोक कराके कुछ बैनी फिन नहीं होंगे उसके सरीर की स्ट्रेचिंग नहीं खुलेंगी पूपर तरीके से तो हर्दम अपने डोक को से खुल जाए और उसके बाद ये फ्रेस अच्छे से हो सके तो अब इनको वर्काउट कराते हैं देख रहें चार्ली ब्रुनो का भी श्ट्रेक पूरा ध्यान बोल के उपर देखे हिंदोनों का ध्यान से बोल के उपर है और अब यह अपने चार्ली ब्रुनो अगर आप व ब्रुनो अर्दम दो कदम आगी रहता है चार्ली से चलो इनको अभी रनिंग कराते हैं थोड़ा सा गो वह देख रहें ब्रुनो ने फटाक से ले लिए तो इस तरीके से आपको अपने डोक्स का वर्काउट एक्सरसाइस करानी है अगर आप वोक कराते हो तो विकार है ब्रुनो ड्रोप चार्ली स्टॉप तो अभी इन से बोलने लेते हैं इनको वापस इनकी रनिंग कराएंगे तो ब्रुनो अर्दम दस कदम आगे रहता यार उससे चार-पॉंच कदम आगे रहेगा चार्ली से जिसी वज़े से चार ब्रुनो हर बार पिक कर लेता है तो ब्रुनो का इससी बार ऑक चार बोड़ और और बोट से दोड़ नहीं पार और अगर आप चाहते हों आपके निंग के घर्ट अच्छी रहे और आब वह अच्छ पर देखें चार्ली को खाना कैसे दिया पूरा उसका मुष न गया है ब्रूना द्रॉप नाओ बेटा ड्रॉप ड्रॉप ब्रूना स्टॉप नाओ ए भगवाल तो यही बोल भी फैक्ते हैं वापस से कैसी जिके फैक्ते जाए से चार्ली ले ले यार भी तो बाई ने ब्रॉणो ने देख लिए देखी हुई चीज तो ब्रॉणो ही ले किया पाएगा क्योंकि उसका फास्ट रनिंग जादा है चार्ली से चलो ठीक है अगर आपको मैंने बता जे एक्सरसाइज वर्काउट अपने डोकों कैसे कराना और क्यों कराना जरूरी होता है वीडियो अच्छी लगिया तो जरूरी सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें कमेंट्स करें थैंक यू सो मच वचिंग मैं वीडियो टेक्यार एंट बाई बाई ब्रॉणो बोई कम ओन बोई